लीगल डिक्टेशन चालीस शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट। अभियुक्त छोटू आदिवासी के विरुद्ध धारा तीन सौ इकतालीस कौमा तीन सौ चौवन कौमा दो सौ चौरानवे कौमा तीन सौ तेईस ओब्लिक चौंतीस कोष्टक दो शीर्ष कोष्टक कौमा पाँच सौ छः भाग डैश दो भारतीय दंड संहिता तथा लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 की सात सहपठित धारा आठ के तहत एवं आरोपी गणपत आदिवासी के विरुद्ध धारा दो सौ चौरानवे कौमा तीन सौ तेईस ओब्लिक चौंतीस कोष्टक दो शीर्ष कोष्टक कौमा पाँच सौ छः भाग डैश दो भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत यह आरोप है कि उन्होंने दिनांक छब्बीस छः दो हज़ार सत्रह को समय सुबह लगभग दस बजे ग्राम बरखाना स्थित मिडिक स्कूल के पीछे लोक स्थान या उसके समीप अभियोक्त्री को एक निश्चित दिशा में जाने से रोककर सदोष अवरोध कारित किया कौमा अभियोक्त्री जिसकी उम्र 18 वर्ष से कम थी कौमा की सहमति व उसकी इच्छा के विरुद्ध लैंगिक आशय से जिसमें प्रवेशन किए बिना शारीरिक संपर्क।
अंतर्ग्रस्त था कॉमा अभियोक्त्री का हाथ पकड़कर उस पर लैंगिक हमला कारित किया तथा अभियोक्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से उसका हाथ पकड़कर आपराधिक बल का प्रयोग किया एवं लोक स्थान या उसके समीप अभियोक्त्री व उसके भाई को माँ डैश बहन की अश्लील गालियाँ देकर उन्हें व अन्य सुनने वालों को क्षोभ कारित किया तथा अभियोक्त्री की मारपीट करने का सामान्य आशय निर्मित कर उसके अग्रसरण में अभियोक्त्री एवं उसके भाई की थप्पड़ व लाठियों से मारपीट कर उन्हें स्वेच्छा उपहतियाँ कारित की एवं अभियोक्त्री व उसके भाई को संत्रास कारित करने के आशय से जान से मारने की धमकी देकर आपराधिक अभित्रास कारित किया। विराम पैरा चेंज। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 की धारा।
तैंतीस कोष्टक सात कोष्टक के प्रावधान अनुसार फरियादिया की पहचान गुप्त रखे जाने के उद्देश्य से निर्णय में फरियादिया उसके परिवार के सदस्य व स्कूल के नाम का उल्लेख नहीं किया जा रहा है विराम। निर्णय में फरियादिया को अभियोक्त्री के नाम से संबोधित किया जा रहा है विराम। पैरा चेंज। अभियोजन का प्रकरण संक्षेप में इस प्रकार है कि दिनांक छब्बीस छः दो हज़ार सत्रह को अभियोक्त्री ने अपने पिता व भाई के साथ पुलिस चौकी सहराई थाना मुंगावली पर उपस्थित होकर इस आशय की मौखिक रिपोर्ट लेखबद्ध कराई कि सुबह करीब दस बजे वह अपने घर से पानी भरने के लिए सरकारी नल पर गई थी और पानी भरकर अपने घर वापस आ रही थी कॉमा तब उसके मोहल्ले के छोटू आदिवासी ने उसका रास्ता रोक कर बुरी नीयत से उसका हाथ पकड़ लिया और कहने लगा कि वह उसकी घरवाली बन जाए कॉमा। उसने हाथ छुड़ाया तो छोटू ने उसके बाएं गाल पर थप्पड़ मारा और सिर पर रखी गुंड ओब्लिक गगरा गिरा दिया विराम। वह चिल्लाई तो उसका भाई उसे बचाने आया तो आरोपी छोटू ने रास्ता में पड़ा डंडा उसके भाई के सिर में मारा, जिससे चोट होकर खून निकलने लगा विराम स्टॉप। धन्यवाद।